नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel rewantraj mathematics में। दोस्तों, इस वीडियो लेक्चर में बात करने वाले हैं रीट एग्ज़ाम 2021 के लिए संस्कृत के मॉडल टेस्ट पेपर नंबर 48 के बारे में। जी हाँ दोस्तों, सैंतालीस टेस्ट अपने पूरे हो चुके हैं और कुल 100 टेस्ट हम करने वाले हैं रीट से पहले पहले। तो दोस्तों, यदि आप चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। बिल्कुल नए पैटर्न पर आधारित रहेगा, तीस क्वेश्चन रहेंगे और तीस में से आपके कितने सही होते हैं आपको लास्ट में कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना है। तो चलिए वीडियो को कर दीजिए लाइक। चलिए शुरू करते हैं। ये गद्यांश सबसे पहले दे रखा है और पूछा गया है सर्वै इत्यत्र का विभक्ति अस्ति। सर्वै में कौन सी विभक्ति है? सप्तमी, चतुर्थी, प्रथमा या पंचमी। चार विकल्प आपके सामने है साथियों। तो सर्वे में कौन सी रहेगी? प्रथमा विभक्ति रहेगी साथियों। तीसरा ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला है ए भवन इति पदम कस्मिन लकारे प्रयुक्तम अस्ति। ए भवन में कौन सा लकार है? लट लकारे, लंग लकारे, लोट लकारे या लृट लकारे। तो साथियों कौन सा लकार है इसमें ए भवन में ये बताना है। तो ए भवन में साथियों लंग लकार है, दूसरा ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला है महत्वम इत्यत्र क प्रत्यय। महत्वम में कौन सा प्रत्यय है साथियों? तल, तरप, मतुप या त्वय। प्रश्न नंबर तिरसठ का राइट आंसर अब आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। तिरसठ का राइट आंसर रहेगा त्वय प्रत्यय लगा हुआ है महत्वम में, त्वय प्रत्यय, ऑप्शन नंबर चार बिल्कुल सही आंसर रहेगा। अगला है अद्यापि इत्यत्र क संधि। अद्यापि में कौन सी संधि है? गुण संधि, यण संधि, दीर्घ संधि या अयादि संधि। चार विकल्प आपके सामने हैं। प्रश्न नंबर चौसठ का राइट आंसर रहेगा साथियों अद्यापि में जो है दीर्घ संधि का प्रयोग किया गया है, तीसरा ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर बनेगा। अगला है चार इतस्य कृत्य गद्यांश कै शब्द प्रयुक्त है। चार के लिए कौन सा शब्द गद्यांश में आया? चत्वार है, वेदः, संति या उपदेशकार का। तो साथियों राइट आंसर क्या रहेगा पैंसठ नंबर का? वो रहेगा चत्वार है, ऑप्शन नंबर एक। अगला देखिए पद्यांश आ चुका है आपके सामने। सबसे पहले पद्यांश में छंद पूछा है तो आप वर्ण काउंट कर लीजिए। छंद पूछा गया है इस पद्यांश में, आप आराम से वर्ण काउंट कर सकते हैं और बता सकते हैं कि इसमें उपेंद्र वज्रा, इंद्र वज्रा, उपजाति या वंशज, इनमें से कौन सा छंद रहेगा। तो साथियों प्रश्न नंबर छियासठ का राइट आंसर रहेगा उपजाति छंद, ऑप्शन नंबर तीन। अगला देखिए, अगला देखिए श्रुतनेव इत्यत्र इत्यस्य संधि विच्छेद के श्रुतनैव का संधि विच्छेद क्या होगा? चार ऑप्शन, श्रुत प्लस एनेव, श्रुतेन प्लस एव, श्रुतेन प्लस इव या श्रु प्लस तेन प्लस एव। सड़सठ नंबर जो आप देख रहे हैं इसका राइट आंसर रहेगा श्रुतेन प्लस एव, ऑप्शन नंबर दो।
अड़सठ नंबर देखिए, दानेन इत्यत्र किम कारकम। दानेन में कौन सा कारक है? करणम, संप्रदानम, अपादानम या अधिकरणम। चार ऑप्शन आपके सामने हैं। दानेन जो है तृतीय विभक्ति का रूप है, इसलिए साथियों इसमें कौन सा कारक रहेगा? करण कारक रहेगा। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर रहेगा। वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगला है काय है इति शब्द है कस्मिन लिंगे प्रयुक्तो अभवत। काय है में कौन सा लिंग है? पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंग या अव्ययम। तो साथियों उनसत्तर नंबर जो क्वेश्चन देख रहे हैं इसमें राइट आंसर रहेगा पुल्लिंग, ऑप्शन नंबर एक। आगे है विभाति इत्यत्र धातु लकारम च निर्देशितम। विभाति को आपको तोड़ना है कि इसमें धातु और कौन सा जो है प्रत्यय यानी लकार लगा हुआ है साथियों। तो सत्तर नंबर का राइट आंसर रहेगा वी प्लस भा प्लस लट, ऑप्शन नंबर तीन जो है वो करेक्ट आंसर बनेगा। अगला है माता चावलों से भात पकाती है, अस्य वाक्य से संस्कृत अनुवादम करो, तो ये रीट में आ चुका है। माता चावलों से भात पकाती है, इनमें से कौन सा सही आंसर बनेगा? इकहत्तर नंबर आपके सामने है साथियों, क्या बनेगा? माता तांडुलान ओदनम पचती, बिल्कुल दूसरा ऑप्शन सही रहेगा। माता तांडुलान ओदनम पचती, ये एक कथितम च सूत्र के अनुसार, एक कथितम च जो सूत्र है उसके अनुसार इसमें द्वितीय विभक्ति लगेगी, ओदनम में भी और तांडुलान में भी। ठीक है, एक प्रधान और एक अप्रधान कर्म उपस्थित है। आगे देखिए बहत्तर नंबर, बुद्धिमान छात्रा उत्तीर्णा भवन्ति, अस्य वाक्य से शुद्ध रूपम किम। तो आपको शुद्ध रूप छांटना है बहत्तर नंबर में, दो विकल्प आपके सामने हैं। चलिए तो राइट आंसर रहेगा पहला ऑप्शन बुद्धिमंत है छात्राणा छात्रा उत्तीर्णा भवन्ति, ऑप्शन नंबर एक। आगे बढ़ते हैं तिहत्तर नंबर नंबर में अद्योलिखितेषु संयुक्त वर्ण के, इनमें से संयुक्त वर्ण कौन सा है? ई, ग, त्र या रे। तो साथियों तिहत्तर नंबर का राइट आंसर बनेगा त्रय जो है वो संयुक्त वर्ण है, तीसरा ऑप्शन करेक्ट आंसर बनेगा। अगला है विसर्ग से उच्चारण स्थानम किम। विसर्ग का उच्चारण स्थान क्या होता है? ये कल भी आया था, परसों भी आया था शायद। तालु, ओष्ठो, नासिका या कंठ। तो अकु है विसर्जनीय नाम कंठ है, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। आगे है अनया घटिकया सहायेन अद्य लिखितम रिक्त स्थानम पूर्यत। इसमें कितने बज रहे हैं साथियों ये बताना है आपको, चार विकल्प आपके सामने हैं। देखिए अनामिका विद्यालयात आगच्छन्ति, द्वादशवादने, त्रिवादने, सपाद त्रिवादने या नववादने। तो साथियों आपके सामने छपा हुआ है, तीन बज रहे हैं इसमें, तो त्रिवादने राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो।
अगला क्वेश्चन देखिए, व्याकरण शिक्षणे उदाहरणम प्रदर्शने नियमम प्रति गमनम कस्मिन विधौ भवति। व्याकरण शिक्षण में उदाहरण देकर के नियम की ओर गमन करना जाना कौन सी विधि है? सूत्र विधौ, आगमन विधौ, निगमन विधौ या सहयोग विधौ। तो साथियों राइट आंसर क्या हो जाएगा? आगमन विधि की विशेषता है, शिक्षण सूत्र है। ऑप्शन दो नंबर करेक्ट आंसर रहेगा। अगला है, पूर्व ज्ञानात् परम नवीन ज्ञानम प्रदेयम इत्यत्र शिक्षण सिद्धांत से किम सूत्रम? सूक्ष्मात् स्थूलम प्रति, सरलात् कठिनम प्रति, संश्लेषणात् विश्लेषणम प्रति या ज्ञाताद अज्ञातम प्रति। पूर्व ज्ञान पर नवीन ज्ञान प्रदान करना ये कौन सा शिक्षण सिद्धांत है? तो साथियों राइट आंसर रहेगा ज्ञाताद अज्ञातम प्रति, ज्ञात से अज्ञात की ओर, ऑप्शन नंबर चार। अगला देखिए, प्रत्यक्ष विधि अपरम नाम नास्ति। प्रत्यक्ष विधि का दूसरा नाम नहीं है। सुगम पद्धति, निर्बाध विधि, अनुवाद विधि या मातृ विधि। तो साथियों राइट आंसर क्या रहेगा? प्रश्न नंबर अठहत्तर का, अठहत्तर का राइट आंसर रहेगा अनुवाद विधि। अनुवाद विधि इसे नहीं कहा जाता है, बाकी सुगम पद्धति कहते हैं, निर्बाध विधि कहते हैं, मातृ विधि कहते हैं। ध्यान रखना है इसमें मातृभाषा वर्जित है, मातृभाषा का प्रयोग नहीं किया जाता है, फिर भी इसे मातृ विधि कहते हैं, ध्यान रखना है। तीसरा ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला है, लेखन कौशल से अभिवृद्धि विषयक विधि नास्ति। लेखन कौशल की अभिवृद्धि करने के लिए कौन सी विधि नहीं है? मॉन्टेसरी विधि, अक्षर स्वरूपानुकरण विधि, श्रुत लेखन विधि या वर्णबोध विधि। तो प्यारे साथियों लेखन कौशल का विकास करने वाली विधि कौन सी नहीं है? वर्णबोध विधि इसमें शामिल नहीं है। ऑप्शन नंबर चार करेक्ट आंसर रहेगा। अगला देखिए, केसु अंतिम प्रश्नम समस्यात्मक विषय वस्तु सूचक च भवति। किसमें अंतिम प्रश्न समस्यात्मक विषय वस्तु का होता है? प्रस्तावना प्रश्नेषु, प्रवाह कौशल प्रश्नेषु, अभ्यास प्रश्नेषु या अन्वेषण प्रधान प्रश्नेषु। तो सा-, साथियों राइट आंसर रहेगा एक नंबर ऑप्शन, प्रस्तावना प्रश्नों में अंतिम प्रश्न समस्यात्मक होता है, पहला ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला है, वर्तमान शिक्षण व्यवस्था केंद्र बिंदु अस्ति। वर्तमान शिक्षण व्यवस्था का केंद्र बिंदु क्या है? शिक्षक, छात्र, पाठ्य पुस्तक या विद्यालय। तो साथियों अभी जो शिक्षा प्रणाली चल रही है वो बाल केंद्रित होती है, इसलिए छात्र इसका केंद्र बिंदु माना जाता है। दूसरा ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला है, पद्य शिक्षण से कृत्य श्रेष्ठ विधि सर्वश्रेष्ठ विधि के। पद्य शिक्षण की श्रेष्ठ सर्वश्रेष्ठ विधि कौन सी है? दंडान्वय विधि, खंडान्वय विधि, टीका विधि या व्याख्या विधि। चार विकल्प आपके सामने हैं। पद्य शिक्षण की सर्वश्रेष्ठ विधि कौन सी होती है? खंडान्वय विधि होती है साथियों। ऑप्शन नंबर जो दो है करेक्ट आंसर बनेगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है आपको। अगला है, श्यामपट्ट लेखन कौशल से घटके नास्ति। श्यामपट्ट लेखन कौशल का घटक कौन सा नहीं है? शब्दानाम मध्य समुचित स्थानम, शब्दों के मध्य समुचित स्थान छोड़ना, अक्षराणाम उपयुक्तम प्रकार, अक्षरों का उपयुक्त जो है आकार प्रकार होना चाहिए। पंक्ति नाम मध्य समुचित स्थानम, पंक्तियों के बीच सही स्थान छोड़ना या रुचिक्रम युक्ति या नाम प्रयोग। तो साथियों यहाँ पर जो आपको नहीं बताना है वो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर चार। अगला है मौन वाचन से उद्देश्यम अस्ति। मौन वाचन का उद्देश्य क्या है? चार विकल्प आपके सामने प्रदर्शित है, ध्यानपूर्वक इनको पढ़िए और बताइए कि मौन वाचन का उद्देश्य कौन सा है। तो साथियों चौरासी नंबर का राइट आंसर रहेगा उपयुक्त सर्वाणी, ये सारे के सारे मौन वाचन के उद्देश्य हैं। चौथा ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। पिचासी नंबर क्वेश्चन देखिए, शिक्षा क्षेत्रे उपचार इति शब्द से को अर्थ, उपचार का अर्थ क्या होता है? अधिगमनम, सर्वविधि दोषा निराकरणम, अवबोधनम या संप्रेषणम। तो साथियों पिचासी नंबर का राइट आंसर सीधी सी बात है क्या हो जाएगा? उपचार का सर्वविधि दोषा निराकरण, सभी दोषों को दूर करना, दूसरा ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला अगला है कई अम, कई अमूर्त वस्तूनाम संकल्पना मूर्तिमती भवति। अमूर्त संकल्पनाओं को मूर्त रूप में प्रदर्शित किसके द्वारा किया जाता है? प्रतिमाने, पत्रके, पुस्तके या दंडे। तो साथियों छियासी नंबर का राइट आंसर क्या रहेगा? प्रतिमान के द्वारा, मॉडल के द्वारा उसको मूर्त वस्तु के रूप में बता सकते हैं। पहला ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला है हर्बर्टीय पंचपदी इत्यस्य विधि विकसितम रूपम किम? विश्लेषणात्मक विधि, मूल्यांकन विधि, व्याकरण विधि या व्याख्या विधि। किसके रूप में ये विकसित हुई है? हर्बर्ट की पंचपदी जो विधि है ये साथियों मूल्यांकन विधि के रूप में विकसित हुई है। ऑप्शन नंबर दो करेक्ट आंसर रहेगा। अगला है छात्राणाम सुलेख लेखन शैली अभिव्यक्ति च कई प्रश्न परीक्षन्ते। छात्रों की सुलेख लेखन शैली अभिव्यक्ति का विकास करने के लिए कौन से प्रश्न जो है रहेंगे? वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, अति लघुत्तरात्मक प्रश्न है, लघुत्तरात्मक प्रश्न है या निबंधात्मक प्रश्न है। तो बेस्ट कौन से रहेंगे? निबंधात्मक प्रश्न रहेंगे, उसमें लेखन अभिव्यक्ति का सही से आकलन हो पाएगा। चौथा ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला है शिक्षक छात्रै संपादितस्य कार्यस्य संकलनं पृथक पृथक पंचिकायां करोति एतत् कार्य कथ्यते। पोर्टफोलियो, प्रगति पत्रम, अंक सूची या जांच सूची। तो साथियों इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा आपका पोर्टफोलियो ऑप्शन नंबर एक। वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। अंतिम प्रश्न है राजस्थान संस्कृत संस्कृत अकादमिया स्थापना कदा अभवत? राजस्थान संस्कृत अकादमी की स्थापना कब हुई? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों। उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ अस्सी या दो हज़ार। तो साथियों इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा उन्नीस सौ अस्सी में, ऑप्शन नंबर तीन। अब बताइए आपके तीस में से आज कितने क्वेश्चन सही हुए? ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना है। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। रीट से संबंधित बहुत सारा मैटर आपको यहाँ पर मिल जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में साथियों, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.